दीन द्याल उपाध्याय गोरकपूर विश्विद्यालाई के बायो टेकनलोजी विभाग में व्याख्यान का आयोजन किया गया इस दोरान मुख्य अतिथी के रूप में पहुचे जर्मनी में अपने व्यग्यानिक शोत का जंडा गाणने वाले गोरकपूर के डॉक्टर बदरीनाथ दूबे ने चात्रों को संबोधित करते हुए गोरकपूर विश्विद्यालाई के चात्रों को जर्मनी में हो रहे शोत के बारे में अउगत कराया तथा जर्मनी में चल रहे उच्च सिक्षा में शोत के लिए चात्रों को प्रोट साहित किया उन्होंने कहा पूरवांचल के चात्र बहुत होनहार है और अब जब इनको उसर मिलता है तो अपने आपको सिद्ध करते हैं उन्होंने जर्मनी के शो संस्थानों में उच्छ शोध हेतु जाने के लिए छात्रों का मार्क दर्शन किया इस संबंध में गोरकपूर नियूस से बात करते हुए गोरकपूर विश्विद्यालाई के बायो टेकनलोजी विभाग के अध्याच प्रोफेशर सरत कुमार मिश्रा मुख्य वक्ता डॉक् दुबे ने कहा वक्ता अलाओ कि इस तुक में प्ज़ एकलव में छ्यात कर रेमार्न का दुक Major में बत्रों प्रों के लिए को में जो एक रेमार्न कविद्य आफ्य金 को hके प्रवशस्राइब मैं प्रवशर शर्वारग्मार मिश्राइब नियुक इच्छ हूं तीन दाल पाधया गुरॉपल पाधया गुरॉपल आपे गुरॉपल इनुक टी पाधया आज बायो टेक्नलोजी विभाग बिन्य अलपाद्य गोरगपर विश्वध्याले में हैंबर्ग जर्मनी से आये हुए जो वहाँ पर साइंटिस्ट हैं सेंटर फॉर सिस्टम बैयोलोजी में डक्टर बद्री नादूबे उनका व्याख्यान है और डक्टर बद्री बायर किया जाए कि वह अपनी उच शिक्षा और उच शोद के लिए विदेशों में जाएं वहां की तक्नीकियों को सीखें वहां से एक्स्पोजर लें और भारत आकर कि भारत देश की सिवा करें तो पहला जो उनका टॉक है पहला जो व्याख्यान है वह इस पर आधारित ह वो हमारे चात्रों को इसके बारे मताईंगे किस तरे से EURPAN में और USA में ओचषिक्षा में शोद के लिए जाया जा सकता है कितरसे प्रोच किया जा सकता है दूसरा जो उनका ब्याख्यान होगा वो ब्याख्यान उनका जो शोर्थ चल रहा है जर्मनी में वो एक ट्रेनियो ट्रैक साइंटिस्ट के रूप में वहाँ पर काम कर रहे हैं एक पूरी की पूरी साइंटिफिक टीम को लीड कर रहे हैं और वो बैक्टीरिया में जो सिग्नलिंग मेकनीजम होता है, सिग्नलिंग सिस्टम होता है। उसके बारे में वो अपना ब्याक्षान दे रहे हैं, जिस्पे वो वहाँ पर जर्मनी में काम कर रहे हैं। Dr. Badrinath Dubey ये गोरखपूर के ही हैं गोरखपूर के ही छात्र रहे हैं तो ये बहुत ही भागी की बात है कि वह हमारे विश्वेधाले में हमारे डेपार्टमेंट में उन्होंने अपना समय दिया है और ब्राक्षान हो रहा है मेरा नाम डाक्टर बदरिनाद दूबे है, मैं ही गोरफपूर का रहने वाला हूँ और अभी मैं जर्मनी में हैंबर्ग में टेनियोर साइन्टिस्ट हूँ और टीम लीडर हूँ आज संगोष्टी का में जो फरफज यह है कि मेरा जो टॉक है वो दो पार्ट में है, पहले टॉक में मैं बच्चों को यह बता रहा हूँ कि वो कैसे जर्मनी में अपना इस्टडी के लिए कैसे प्रयास कर सकते हैं, क्या क्या चीजें की आउशकताएं होती हैं, अगर आप बाहर से प्यजडी करना चाहते हैं, या मास्टर करना चाहते हैं, या इवेन बैचलर करना चाहते हैं। Second, मैं अपने research के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि मैं वहाँ पर क्या research कर रहा हूँ, किस topic पर मेरा research है, खास करके जो अभी एक तरह से antibiotic resistance की जो tsunami आई है, कोरोना होने के बाद मेरा research का focus उस direction में अभी जा रहा है कि कैसे हम antibiotic resistance को tackle कर सकते हैं in future, चाह रहा है और बच्चे बड़े ही उत्साहित हैं और बहुत सारे question पूछ रहे हैं कि sir आप वहाँ पर कैसे apply कर सकते हैं, research का क्या वहाँ पर environment है, किस तरह के supervisor किस तरह से help करते हैं और गोरखपुर विश्विद्याले से क्या वहाँ चाहत्र है, मैंने उन्हें बताया कि गोर कुर्विश्विद्याले से रहते हुए भी आप बाहर जर्मनी में PhD कर सकते हैं